ना कोई ताकत, ना कोई अदावत, और चाहिए पूरा सिस्टम ही क्यों न चाहे, तेरे बोल पर अंकुछ नहीं डाल सकते, बोल, इलाबा अजाद है तेरे पूरी कोशिश कर रही है, कि कोई भी घटना हो, उसे हिंदू मुसलिम का रंग दिया जाए, ताजा मिसाल है, जैन मुनी की हत्या का मामला, कल पुलीस सामने आती है, दोनों आरोपियों के नाम सामने आते हैं, और पुलीस ये कहती है कि इस मामले के बीचे वित्तिय कारण था यानि कि जैन मुनी ने कुछ लोगों को पैसे उधार दिये हुए थे, वो लोग पैसा वापिस नहीं करना चाहते थे, और उन्होंने जैन मुनी के हत्या कर दी, ये पुलीस का मामला है दोस्तों, पुलीस का केस है, जाहिर सी बात है, पुलीस की हर थियोरी पर विश्वास क हुआ था, और जब संगोल के सामने साश्टांग हुए थे, तब इन्हीं प्रहलाज जोशी ने कहा था, कि देखिए, महराजा, देश के महराजा, संगोल के सामने सिर जुका रहे हैं, ये वही प्रहलाज जोशी हैं, अब प्रहलाज जोशी और सिर प्रहलाज जोशी नहीं, भारती जाता पार्टी के कई नेता कह रहे हैं कि कॉंग्रिस की सरकार appeasement politics कर रही है यानि कि मुसल्मानों को बचाने की कोशिश कर रही है और मुसल्मानों से जुड़ी राजनीती कर रही है अब जो लोग पकड़े गए हैं उनके नाम क्या है मैं आपको बताना चाहता हूँ दो नाम है दोस्तों जो सामने उभर कर आए हैं पहला नाम है नारायन बसपा मादी क्या नारायन किसी मुसल्मान का नाम हो सकता है? नारायन बसपा मादी क्या किसी मुसल्मान का नाम हो सकता है? और दूसरा नाम हसन दलायत हो सकता है मैं इसका प्रनांसियेशन या उचारण सही नहीं कर रहा हूंगा उनके सरनेम का मगर पहला नाम हसन बस इसी नाम को लेकर भारती जनता पार्टी जो है वो सामप्रदाइक राजनीती कर रही है मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं मैं फिर कह रहा हूं पुलीस जो दावा कर रही है उस पर विश्वास मत कीजे मैं भी नहीं करता हूं पुलीस की हर बात पर विश्वास मगर जो दो नाम सामने आए एक नारायन और एक हसन जब तक पुलीस की जाच के बाद ये सामनी उभर कर नहीं आए कि इन दोनों ने किसी जिहाद के चलते या किसी हिंदू मुसलिम आंगल के चलते नारायन मुनी की हत्या कर दी हो तब तक बगएर मामले की समवेदन शीलता को समझे हुए बीजेपी इस तरह की घैर जमेदाराना बयान क्यों देती है अब याद कीजिए मैंने कारकरिम की शुरुआत में क्या कहा था दोस्तों कारकरिम की शुरुआत में मैंने आपसे क्या कहा था जब देश के ग्रे मंत्रिया में ये भाप लिया था कि करनाटक में वो हारने वाले हैं तब उन्होंने कहा था कि करनाटक में अगर सरकार ते मौझूद हैं किसी भी तरीके से हिंदू-मुसलिम आंगल की बात नहीं करते और आप महां क्या कर रहे हैं मुझे बताईए और क्यों कर रहे हैं क्या करनाटक की जो जनता है उनकी जान को लेकर आपको बिल्कुल भी परवानी है अगर मैं दो मिनिट के लिए मान भी उसे माहौल को भढ़काना चाहिए बताईए क्या उससे भढ़काना चाहिए या नहीं भढ़काना चाहिए सवाल का जवाब दिजए आप और बीजेपी ऐसा क्यों कर रही है उसका पालतू प्रचार तंत्र क्यों जूट पहलाता है मैं आपको एक और मिसाल देता हूँ इनका एक पालतू पत्रकार है इस पर पुलीस केज भी दर्ज है मैं आपको बतलाना चाहूँगा सुप्रीम कोट ने भी इस पर सखती की है यह अब तक क्यों गिरफतार नहीं हुआ है मैं नहीं जानता हूँ टमाटर के दाम देश भर में बढ़ रहे हैं कहीं देड़ सो रुपे परती किलो है कहीं दो सो रुपे परती किलो है और ये पत्रकार क्या जूट बोल रहा है आपके स्क्रीन्स पर मुस्लिम व्यापारी और बिचॉलियों द्वारा किसानों के टमाटर की जमाखोरी किसानों को नहीं मिल रहा असली दाम पढ़िये सुदर्शन न्यूस की एक्स्क्लूजव स्टोरी व्यापार जिहाद टमाटर के दाम बढ़ रहे हैं और ये व्यक्ति गन्ना प्रधान पत्रकार जो है वो उसे व्यापार जिहाद का नाम दे रहा है सिर्व इसलिए कि आपको बीजेपी सरकार को उसकी जिम्मेदारी से बचानी है और एक ऐसा मुद्दा जो बीजेपी सरकार की नाकामी दिखानी है उसे उसके फाइदे में बदलना है इसलिए आपने हिंदू-मस्लिम आंगल दे दिया मगर ये पहली बार नहीं हुआ है दोस्तों याद कीजे जब EMI's बढ़ गए थे यानि कि आप जो सालाना अपने मकान के लिए जो रेट देते हैं वो EMI rates बढ़ गए थे तब आज तक में इसी पत्रकार ने बाकाइद एक कारकरम चलाया था कि एक जमाने में लोग लोन लेते नहीं थे अब लोन लेने लगे हैं याद कीजे मोरवी पूल हादसा इसी पत्रकार ने तिहाड जेल में पत्रकारिता का नाम रोशन करने वाले इसी पत्रकार ने आज तक नाम की ड्यूस चैनल में मोर्मी में जो लोग मारे गए थे उन पर दोश मढ़ा था कि तुम वहां क्यों पहुँँ पहुँच गए थे यहाल है इस मीडिया का याद कीजिए दोस्तों बालासोर का हादसा होता है 293 लोग एक ट्रेन हादसे में मारे जाते हैं मगर 24 घंटे भी नहीं गुजरे होते हैं तो वही संसकारी प्रचार तंत्र ये जूट पहलाने लगता है कि जहां पर आक्सेलिंट हुआ है वहां से कुछ दूरी पर एक मस्जद है जबकि वो मस्जद नहीं था वो इसकॉन का टेंपल था दूसरा जूट ये पहलाये जाता है कि स्टेशन मास्टर मुसल्मान था और वो भगोड़ा है जबकि स्टेशन मास्टर एक व्यक्ति खाथ जिसका सरनेम था मोहांटी हिंदू कहने का रथ क्या है दोस्तों कहने कारती है कि इस देश के सामने जब एक बहुत बड़ी समस्या भी होती है संकट भी होता है तब भी वहांपर हिंदू, मुसलिम और जूट पहलाये जाता है याद कीजे कोरोना की पहली लहर उस वक भी तबली की जमात पर जूटे आरोप मीडिया ने लगाये थे और बाद में तबली की जमात को सुप्रीम कोट और औरंगाबाद हाई कोट ने दोश मुक्त करार दिया था क्यूँ, जूट क्यूँ और सबसे बड़ी बात संकट आता है उस वक कम से कम एक अच्छे चरित्र का परेश है दीजे उस वक भी जूट उस वक भी हिंदो मुसलिम क्यूँ हाँ तुम में इस बात को लेकर हिम्मत नहीं होगी कि जब डी आर डियो का एक साइंटिस पकड़ा जाता है भारत के खिलाफ पाकिस्तान के पक्ष में जासूसी करते हुए प्रदीप कुरूलकर यह व्यक्ती है और इसकी धेरो तस्वीरें आर एसस के समारों में शिरकत करते हुए धेरो तस्वीरें आर एसस से जुड़ा हुआ है मगर क्या उन सोकॉल देश भक्तों ने एक बार भी प्रदीब कुरुलकर पर सवाल उठाया जो पाकिस्तान के लिए जासुसी कर रहा था सुबूतों के साथ ये DRDO का सोकॉल साइंटिस पकड़ा गया है पाकिस्तान की एक लड़की ने इसे हनी ट्रैप किया उसे अपनी अदाओं में भसा लिया और ये आदमी देश के सीक्रिट्स बेचने चला गया था आरेसे से जुड़ा हुआ है हिम्मत है किसी की सवाल करनी की बेवजा जूट का सहारा लेके तुम समाज में दंगे भड़का सकते हो अगर जब इस तरह के लोग जिन पर आरोप लगता है पाकिस्तान के लिए जासूसी करने का तब तुम्हारे मुँपर ताले लग जाते हैं क्यूं कहां जाता है हिंदू धर्म कहां जाता है भारत के प्रती तुम्हारा प्रेम क्योंकि तुम जूटे हो तुम सिर्फ एक political party की सेवा करना जानते हो तुम्हारे अंदर नफरते भरी हुई है और बस उसी को तुम अंजाब देना चाहते हो उसके अलावा कुछ नहीं अब आप समझ रहे हैं कि एक साल रह गया लोगसभा चुनाबों का और किस तरह की साजेदारी चल रही है किस तरह से मीडिया और बीजेपी सामप्रदाइक जूट पहला रहे है जबकि आप भी जानते हैं कि पूरा सिस्टम इनके हाथ में है प्रधान मंत्री को ईश्वर तुल्ले बताता है ये मीडिया ये ब्रेनवाश किया जा चुका है जनता को मगर फिर भी समाज के अंदर जहर बोना अब मैं आपको एक और मिसाल देता हूँ सुदर्शन नियूज आज तक की मैं दे चुका हूँ एबी पी नियूज मुसल्मानों को बदनाम करने के लिए एबी पी नियूज ने एक खबर चलाई और वो खबर क्या थी मैं आपको बताता हूँ आपकी स्क्रीन्स पर इस खबर के मताबिक एबी पी नियूज ने कहा कि एक आदमी ने चौथी शादी की पाकिस्तान में और जो चौथी उसकी पतनी थी वो उसकी अपनी बेटी थी यानि की बेटी नहीं अपने पिता से शादी कर लिए पहले उन्होंने ये खबर चलाई मगर फिर फैक्ट शेकर मौमद जुबेर जिने पुलीस के रफ़तार एक बार कर चुकी थी फैक्ट शेकर मौमद जुबेर ने कहा कि ये खबर जोटी है दरसल एक आदमी की तीन शादियां हो चुकी थी और उसने एक चौथी शादी की मगर उसने पहले तीन लड़कियों को जो है तलाग दे दिया उसके बाद उसने चौथी शादी की जिससे उसने चौथी शादी की वो उसकी बेटी नहीं थी खबर ये थी खबर पाकिस्तान की थी जब मौमद जुबेर ने एबी पी निउस को बताया कि आप जुटी खबर चला रहे हैं तब एबी पी निउस ने अपनी रिपोर्ट में थोड़ा संशोधन किया थोड़ा बदलाव किया और वो बदलाव क्या किया कि फैक्ट चेकर मौमद जुबेर ने ये बात कही है उसे बाद में इन्होंने उसी रिपोर्ट को फैक्ट चेक रिपोर्ट बना दिया मगर तब तक दोस्तों काम हो चुका था और ABP News ने खबर क्यों चलाई आप देख सकते हैं दो रुपली ट्रोल्स पहले ही इस बारे में चर्चा कर चुके थे ये जूट फैला चुके थे दो रुपली ट्रोल्स ये भाजपा का समर्थक तंत्र है वो लोग ये जूट फैला चुके थे और उसी जूट पर ABP News ने रिपोर्ट बनाई और बाद में उसमें परिवर्तन लाए क्यों? किसके पक्ष में? एक जूट क्यों चलाया जा रहा है? क्योंकि जिन ट्रोल्स ने उस खबर को वाइरल किया उसका मकसद क्या था? मुसल्मानों पर निशाना साथना कि देखो इनके यहां क्या होता है? मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ अगर किसी धर्म में चाहे वो हिंदू धर्म हो इसलाम हो, इसाई धर्म हो कुछ गलत चल रहा हो आप उसे सामने लाइए मसलन आपने कई बार इसाई धर्म के उन पादरियों को देखा होगा उन एवैंजलिस को देखा होगा जो लोग जो है कथा कर रहे होते हैं और लोग पागलों की तरह नाच रहे होते हैं वो बहुत बड़ा ड्रामा लगता है आप उसकी बात करें तो मैं समझ सकता हूँ या देख सकते हैं एक लड़के को सामने बिठाया गया है यहां पर बागेश्वर उसे कह रहे हैं अपने सिर पर मार उसके अंदर मानु आत्मा आ गई है तो इस तरह का ड्रामा चल रहा है बिलकुल इसी तरह का ड्रामा उन इसाई इवैंजलिस की सभाओं में भी होता है जो हम बागेश्वर धाम के धीरेन शास्त्री की सभा में देख रहे हैं अगर आप इस सब की बात करना चाहते हैं तो कीजिए कोई माना नहीं कर रहा है धर्म काइदे से आलोशना से उपर नहीं होना चाहिए जो कलरजी उस धर्म को चलाता है जो धर्म गुरू उस धर्म के नुमाइंदे बरते हैं उसका चहरा बनते हैं दिक्कत उसमें हैं दोस्तों उसकी आलोशना कीजिए कोई माना नहीं कर रहा है अरे मगर कम से कम जूट तो मत बोलिए और एक और जूट मैं बताता हूँ दोस्तों अब इस वीडियो में जहां सारे आक्टर्स हैं एक नाटक चल रहा है इसमें ये जूट बतलाया जा रहा है कि एक आदमी ने अपनी पत्नी को डाइवोस किया और हलाला के लिए अपने दादा के पास भीज दिया दादा को उसकी पत्नी पसंद आ गई अब दादा उसे नहीं छूट रहा है हलाला होने के बावजूद तो ये जूट बोला जा रहा है यहां पर जबकि ये नाटक था ये हकीकत नहीं थे एक और मिसाल मैं आपको देता हूँ हाल ही में फ्रांस में दंगे हुए मैं आपको बतलाना चाहता हूँ बीजेपी के एक नेता है अमरिता राठोर उन्होंने एक जूटी खबर चलाई और नसिर्फ अमरिता राठोर बलकि बीजेपी से निकाला गया एक नेता था नवीन जिंदल जिन्होंने हजरत साहब के बारे में आपती जनक बात कही थी उन्होंने एक जूटी खबर चलाई कि देखिए फ्रांस में एक कथीड्रल में आग लगा दी गई है और जाहर सी बात है कथीड्रल, इसाई धर्म और जिम्मा किस पे ठहराय जा रहा है मुसल्मानों पर मगर ये खबर तीन साल पुरानी है दोस्तों उसका फ्रांस के दंगों से कोई लेना देना नहीं है मगर ये जूटी खबर बीजेपी के एक नेता और एक पूर्वनेता चला रहा था यानि कि करनाटक को लेके जूट बंगलादेश को लेके जूट पाकिस्तान को लेके जूट फ्रांस को लेके जूट ये प्रचार तंत्र हर चीज को लेके जूट बोलता है क्योंकि उन्हें लगता है ये जूट बोलकर एक समुदाए पर निशाना साथ के हमें votes मिलेंगे चपपर फाड मगर आप मेंसे कई हिंदु इस बात को नहीं समझ रहे हैं जो इनके अंदभक्त हैं ये लोग हम हिंदुओं को भड़काओ बना देना चाहते हैं डर्पोक बना देना चाहते हैं हमारी मांसित्था को ऐसे बना देना चाहते हैं कि हम हर जूट पर विश्वास करने लगें यानि कि मध्धपूर्व के वो जो कट्टर इसलाम था जहांकि धर्म गुरु ये कहा करते थे इसलाम खत्रे में हैं इसलाम खत्रे में हैं और उनसे सारी बाते मनवा लेते थे ये लोग हमारे धर्म को भी बिलकुल उसी कट्टर इसलाम की तरह बना देना चाहते है जबकि मेरा धर्म जो है वो वसुदैव कुटुमबकम में विश्वास करता है सर्व धर्म संभाव में विश्वास करता है मैं फिर दोरा दू अगर कुछ गलत हो रहा है उसकी आलोश न होनी चाहिए मगर अधिकतर मामलो में ये जो संसकारी प्रचार तंत्र है वो जूट बोलता पाया जाता है क्यों अरे भाई ये सवाल तो उटना चाहिए ना कि जूट की जरूरत क्या है कि आप अपनी बात बगएर जूट कहें नहीं कह सकते बगएर जूट बोले क्यों नहीं कह सकते अपनी बात अताई ये सवालात हैं और इससे मू नहीं मोड़ा जा सकता बोल कि लबाजाद हैं बस इतना ही अबसार को दीजिए अजासत नवस्कार झाल